वेलकम इन रसके मैच मोनिटर चैप्टर हमारा फिफ्थ अर्थमेटिक प्रोग्रेशन एक्सराइज 5.3 सम नंबर थर्ड थर्ड में हमारे पास गिवन है ए गिवन है फर्स्ट रम इस सेवन ए थर्टिन इसको हम लास्ट रम भी बोल सकते हैं या लास्ट रम हमारे पास क्या गिवन है 35 and find the d और हमने sn file out करना जो गिवन है यहाँ पर क्या दिया 13 a 13 यानि n की value हमारे पास इसमें कितने numbers हैं इसके अंदर 13 numbers हैं and तो हमारे पास यहां से हो गया अब जो गिवन है उसकी help से हम question को आगे लेके जाएंगे अब गिवन हमारे पास क्या है a 13 equal to 35 a 13 यानि a 13 क्या हुआ a plus में 12d यानि n minus 1 equal to 35 is given a की value हमारे पास क्या है given 7 12d equal to 35 d की value find out करेंगे 12 d equal to 35 7 यहाँ plus में इदर जाके minus में हो जाएगा यानि जो value हमारे पास given है उसी का formula यहाँ पर पहले apply करेंगे उसी की help हमारे questions के other number आएगे अब यहाँ पर 35 में हमारे पास क्या हुआ 28 d को find out करेंगे d equal to 28 12 यहाँ multiply में इदर जाके divide में हो जाएगा अब यह हमारे पास 4 7 जा 28 और 4 3 जा यहाँ d की value हमारे पास क्या हो गई 7 by 3 अब हम d तो हमारे पास हो गया 7 by 3 s n यहाँ sum of the n terms यहाँ हमने numbers कितने है s 13 नमबर है इसके अंदर तो s 13 निकालेंगे हमारे पास क्या होता n by में 2 अगर हमारे question में last term यहनी last term given हो तो हमारे पास क्या होता a plus mean l last term यहनी first term plus mean last term sum निकालने के लिए n हमारे पास 13 by में 2 first term is 7 और last term is 35 यहाँ से 13 by में 2 दुन्नों को close करेंगे 35 हो यहाँ से हमारे पास 42 इससे कट करोगे हमारे पास हो गया 21 यानि 13 वन जा 13 1 carry 26 और 27 273 दिस इस यूर आंसर अब इस question में हमारे पास देखो d given है a 12 यहाँ से 12 यह a nth term है यानि हमारे पास n numbers कितने इसके अंदर 12 series है 12 series का है यानि जो 12 number पे series है हो हमारे पास 37 है n भी हो गया हमारे पास यानि sn निकाल लेगे हमारे पास a n और d की need होती है तो यहाँ से मारे पास सबसे पहले हम a को find out करेंगे with the help of a 12 की जो value a n दिया है और sn दिया तो sn की value से help से हम question को आगे लेके जाएंगे अगर a 12 a दिया है तो हमारे पास a n दिया है तो उसकी help से question को हमें लागे लेके जाएंगे अब a 12 है यानि a 12 हमारे पास क्या given है 37 अब a 12 it means हमारे पास a plus में 11 d होगा जोकि n minus 1 होता है 37 a की value नहीं given 11 d हमारे पास 3 है equal to 3 equal to 37 a plus में 33 equal to 37 यहां से a की value find out करने के लिए 33 को move करेंगे left से right की तरफ equal से जब उदर जाएंगे plus का उदर जाके minus का हो जाएगा तो यहां पे a की value हमारे पास क्या होगी 4 a हमारे पास 4 होगया अब s n यानि हम क्या निकालेंगे s 12 निकाल रहे हैं क्योंकि इस series में हमारे पास numbers कितने 12 number तो n by में 2 और यहां से a plus में अगर last term given है तो हम last term को ही use करेंगे इसमें last term हमारे पास 12 है n by में 2 numbers कितने हमारे पास 12 by में 2 और a हमारे पास first term आगी 4 और last term हमारे पास 37 12 by में 2 37 और 4 41 तो से डिवाइड करोगे 2 6 जा 12 6 से फिर multiply करोगे 6 1 जा 6 और 6 4 जा 24 इस यूर आंसर आप फिफ्थ पार्ट देखेंगे हम फिफ्थ पार्ट में d given है s 9 यानि sum of 9 terms का यह number system में कितने numbers है 9 numbers है यहां से हमारे पास हो गया अब a और a 9 हमने value निकालने है अब इसके लिए हमारे पास s 9 की help से question को solve कर सकते हैं a9 यानि a निकालने के लिए हमारे पास a प्लस में 8d की नीड होती है a9 निकालने के लिए हम a प्लस में 8d यानि n-1d आप हमारे पास इस question में a नहीं सबसे पहले a find out करेंगे हम a किसकी help से जो given है हमारे पास s9 given है s9 क्या हमारे पास n by में 2 2a प्लस में n-1 into d यह हमारा sum निकालने का formula है जब हमारे पास last term is not given last term नहीं दी हो तब हम इसके formula से find out करेंगे अब s9 हमारे पास जो given है क्या 75 तो इसकी value हम 75 के एक रखेंगे n numbers कितने में n by में 2 यानि 9 by में 2 2a हमारे पास नहीं given n 9 है तो हमारे पास यहां पे n minus 9 minus 1 8 d और d हमारे पास जो given 5 तो एक d की जगे हम 5 पुट करेंगे 75 सबसे पहले बाहरवारे नंबर को remove करेंगे यहां से 2a plus में 8 5 is a 40 75 यह नंबर यहां पे इसके multiply में उदर जाएगा तो 2 multiply में और 9 divide में हो जाएगा आप यह 3 से cut होता है इसको 3 से cut कर सकते हैं 3 2 जा 6 और 3 5 जा 15 और 3 3 जा 9 2a इक्वल टू 20 50 बाइ में 3 यहां पे plus का 40 है इदर आके minus का 40 हो जाएगा 2a इक्वल टू दोनों का LCM 3 आएगा यहां से 50 as it is minus का 120 हो जाएगा अब हमारे पास 2a 50 में से 120 में 50 गए minus के 70 बाइ में 3 a की वैल्यू हम निकालेंगे यहां से minus का 70 बाइ में 3 2 यहां multiply में है इदर आके divide में हो जाएगा 2 से cut करोगे यहां से 35 यानि हमारे पास a की वैल्यू होगी minus के 35 बाइ में 3 यह हमारा अंसर होगा a अब हमने a9 निकालना है a तो हमारा हो गया minus 35 बाइ में 3 a9 यानि a9 हमारे पास करोगा a plus में 8 d अब a की जगह हमारे पास क्या है minus के 35 बाइ में 3 और 8 और d हमारे पास क्या है 5 8 5 जा यानि माइनस के 35 बाइ में 3, 8, 5, 40 इन दोनों का LCM लेंगे 3 LCM का 35 as it is और यहां से प्लस का 120 इनको solve करने के बाद जो result आगा हमारे पास वो होगा A9, this is your answer अब last part देखते हैं, last part में जो S, sum given है sum का formula हमारे पास क्या होता है S, n होता है, हमारे पास N by में 2 2, A plus में N minus 1 अगर last term given है, हमारे पास क्या होता है A plus में L, यह हमारे पास according to situation से लेंगे यहां पर last term is given, तो last term की help से मागे बढ़ेंगे S, n given है, कितना हमारे पास 144, अब terms इस series के इंदे 9 term है तो हमारे पास N की value हमारे पास क्या होगी 9, अब S, 9 is given है 9 by में 2 A, हमारे पास note given plus में last term हमारे पास क्या है 28 is equal to 144 सबसे पहले 9 by 2 को move करेंगे A plus में 28 equal to 44 है यहाँ पे 2 divide में इदर जाएगा तो multiply में और यहाँ 9 हमारे पास divide में जाएगा अब इसको cut करेंगे 9 बंजा 9 9 बंजा 9 और 5 बचेगा 9, 6 जा 45 A plus में 28 equal to 16, 2 जा 32 A की value find out करेंगे 28 को move करेंगे 32 यहाँ पे plus का इदर जाके minus में हो जागा तो A की value हमारे पास 4 हमने A ही find out करें यदि जो question में S N given तो S N का formula यूज करेंगे अगर हमारे पास last term given है तो last term का formula यूज करेंगे terms यदि जो हमारे पास given है उसी की help से question को हम write करेंगे एक बार उसमें देखेंगे क्या हमने find out करना उसकी हेल्पस्यूस को हम सोल करेंगे इस इस क्वेशियन नबर थर्ड देर शुदेंट्स इफ यू लाइक आर वीडियो देन लाइक और शेर वीडियो और अलसो अब्सक्राइब आ चैनल थैंक यू